Welcome back to my channel CAD CAM mentor. Friends, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। आज हमारा powershape 2020 के अंदर scan to cad का ये तीसरा लेक्चर है। पिछले लेक्चर के अंदर हमने ये जो आप केसिंग देख रहे हैं, हमने इसको रिवर्स स्कैन डाटा से रिवर्स किया। तो आज के इस लेसन के अंदर हम इसके अंदर कुछ कटिंग ऑपरेशंस करेंगे और कटिंग ऑपरेशन करके हम बढ़ते जाएंगे अपनी जो हमारी शेप है उसको गेन करने की तरफ। तो पिछले लेसन के अंदर हमने रिवॉल्व करवा कर ये सॉलिड बॉडी बनाई थी, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमने सॉलिड बॉडी जो है रिवॉल्व करवाई थी पिछले लेसन के अंदर। अगर आपने पिछला लेसन नहीं देखा तो पहले वो देखें और इसको बनाएं और उसके बाद फिर आगे की तरफ आएँ। तो चलते हैं आज की इस लेसन के अंदर हम बनाएंगे। ये आपको यहाँ पर ये जो शेप नज़र आ रही है, आज के इस लेसन के अंदर हम इस शेप को क्रिएट करेंगे। तो चलते हैं। अब इस शेप को क्रिएट करने के लिए जब हमने देखा कि यहाँ से अगर एक लाइन हॉरिजॉन्टल लाइन हो और हॉरिजॉन्टल से इस लाइन के इस शेप के सेंटर से एक लाइन गुजरे तो उसका जो एंगल बनेगा वो 45 डिग्री बनेगा। इसकी जो मज़ीद वजाहत है वो इस तरह हो सकती है कि पिछले tutorial के अंदर मैंने इसको 45 डिग्री रोटेट करवाया था, तो मुझे पता है कि ये 45 डिग्री जो है इसका सेंटर अगर हमने निकालना हो तो 45 डिग्री है। तो अब हम एक लाइन लगाएंगे इसके सेंटर के अंदर, वायर फ्रेम के अंदर आएंगे और लाइन सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से आप याद रहें रखिए कि जो जी हमारा वर्क प्लेन है इसको हम लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद हम ज़ीरो दबाकर एंटर दबाएंगे और इसके अंदर देखिए कि A forty five degree L sixty three point five ये आ रहा है, यानी ये बता रहा है कि आपकी लाइन जो है ये 45 डिग्री पर है। तो मैं इसको लगा देता हूँ। अब मुझे ऑफसेट करवाना है इस लाइन को इस एज तक और इस लाइन को इस एज तक। तो ऑफसेट करवाने के लिए मुझे चाहिए डिस्टेंस। तो डिस्टेंस फाइंड आउट करने के लिए मैं एक लाइन लगाऊंगा और यहाँ पर करीब करीब ये जो हमारा ये एज है इसे करीब करीब क्लिक करके और यहाँ तक मैं लेकर आऊँगा इसको। तो ये मुझे बता रही है कि सेवेंटी पॉइंट सेवनटीन पॉइंट फाइव इसकी जो है ये विड्थ है। अब मैं इस वाली लाइन को सेलेक्ट करके एडिट के अंदर जाऊंगा और ऑफसेट की कमांड को हम चूज़ करेंगे 17.5 डिवाइडेड बाय 2। तो ये देखिए ये लाइन यहाँ पर ऑफसेट हो चुकी है। अब इसके बाद मैं दूसरी तरफ ऑफसेट करवाना चाहता हूँ तो minus seventeen point five divided by two, तो ये लाइन दूसरी तरफ जो है ये ऑफसेट हो चुकी है। अब मैं इस जगह पर एक लाइन लगाऊंगा इस एज को देखते हुए। तो ये जो लाइन है जो मैं यहाँ पर लगाऊंगा वो इस लाइन के परपेंडिकुलर होनी चाहिए। तो मैं क्या करूँगा कि मैं इस जो हमारा लाइन का स्टार्ट है यहाँ से लाइन स्टार्ट करूँगा वायर फ्रेम, इससे लेकर यहाँ तक मैंने एक लाइन लगा दी जो कि ऑलरेडी परपेंडिकुलर है इन तीनों लाइंस के। तो मैं अब लाइन लगाने के बाद इसको सिलेक्ट करूँगा, एडिट के अंदर आएंगे और मूव की कमांड को सिलेक्ट करेंगे और reposition the move origin point, इसको पकड़ेंगे, सिलेक्ट करेंगे, लाइन के इस पॉइंट को हम सिलेक्ट करेंगे सेंटर से और उसके बाद हम यहाँ पर ला कर इसको प्लेस कर देंगे। तो ये देखिए ये लाइन यहाँ पर मूव हो चुकी है। ओके करेंगे और इसको कैंसिल कर देंगे। तो ये हमने इसकी आउटर जो प्रोफाइल है वो ड्रा कर ली। अब आप ये देखिए यहाँ पर फिलेट अप्लाई हुआ है। अब हम फिलेट लगाएंगे तो वायर फ्रेम के अंदर जाकर मैं आर्क सेलेक्ट करूँगा, फिटेड आर्क, इस लाइन का टेंजेंट, इस लाइन का टेंजेंट और इसको मैं प्लेस कर दूंगा इस जगह पर। ये तकरीबन 5.5 है। इसी तरह इस जगह पर मैं प्लेस करूंगा और यहाँ पर क्लिक कर दूंगा, ये भी तकरीबन 5.5 है। दोनों तरफ एक जैसी ही होनी चाहिए। थोड़ा बहुत मैश डेटे के अंदर फ़र्क आता है, वो अनइवननेस जो है वो मटेरियल की वजह से आती है। बहरहाल हम फुल बटा फुल उसको कॉपी नहीं करते, आ, हम जितना इसके करीब जा सकते हैं हम जाते हैं। तो ये हमारी प्रोफाइल बन चुकी है। अब फिर से लाइन को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर एक लाइन लगा देंगे इसको क्लोज़ करने के लिए। एडिट के अंदर जाएंगे और इंटरैक्टिव की कमांड को सिलेक्ट करके जो हमारे पास एक्स्ट्रा रीजन्स हैं उनको हम ट्रिम कर देंगे। आल्ट दबाकर आप इस वायर फ्रेम के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये कंपोजिट कर्व के अंदर चेंज हो जाएगा। तो ये हमारा वायर फ्रेम जो है ये बन चुका है। अब इसके बाद आप ये अंदर की तरफ एक जो है वो आपको एक नज़र आ रही है बॉडी। हम इसको अब इसको बनाने के से पहले हम यहाँ पर एक जो है वो surface जनरेट करेंगे। वो surface हमारी इस सॉलिड बॉडी को काटेगी जब हम इसको बना लेंगे। तो अब हम उस surface को जनरेट करेंगे ताकि हम जो है वो इस जो हमारा मैश है इसके साथ मैच करवा सकें। तो उसके लिए मैं कंट्रोल एल दबाऊंगा और जो हमारी सॉलिड बॉडी है वो वापस आ जाएगी। अब हम विजुअलाइजेशन के अंदर जाएंगे, Dynamic Sectioning को ऑन करेंगे और अराउंड जी करके मैं माइनस फोर्टी फाइव यहाँ पर एक कंपोजिट कर्व जनरेट करूँगा। याद रहे कि हमने जो सॉलिड बॉडी बनाई है वो भी एक्टिवेट होनी चाहिए हमारी, और हमारा जो मैश है ये भी नज़र आना चाहिए, फिर ही हमारी जो ये आर्क है ये आपको नज़र आ रही है, ये तभी जनरेट होगी। अब इसके बाद मैं अपनी सॉलिड बॉडी और मैश को हाइड कर देता हूँ। फ्रंट से मैं देखता हूँ और जो मुझे लाइनें नहीं चाहिए मैं उनको डिलीट कर देता हूँ। अब ये जो लाइन बची हैं इनको मैं सेलेक्ट करूँगा और मैं इसको अलोंग एक्स एक्सिस लाने के लिए एडिट के अंदर आकर मैं इसको रोटेट करवाऊँगा माइनस फोर्टी फाइव।
अब मैं इसको फ्रंट से देखूंगा तो ये मुझे बिल्कुल अपने एक्स एक्सिस के अलोंग नज़र आएगी या Y axis, perpendicular to Y axis मुझे ये नज़र आएगी। जब याद रहे, जब भी आप स्केचिंग करें तो आपकी स्केचिंग जो है वो किसी एक प्लेन के परपेंडिकुलर होनी चाहिए। ये चूँकि 45 डिग्री के ऊपर थी तो मैंने इसलिए इसको रोटेट करवाया। अब हम ये जो है अंदर वाली प्रोफाइल जो है वो तो हमने ले ली है। अब हम यहाँ पर स्केचिंग करेंगे। तो आप जो प्रिंसिपल प्लेन है उसको लॉक करें, वायर फ्रेम के अंदर जाएं, फिटेड आर्क सेलेक्ट करें और ये आर्क जो है हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे और ये जो सॉलिड बॉडी है उसका जो एज बनेगा वायर फ्रेम, वायर फ्रेम का, हम उसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम सेंटर में इसको किसी भी की पॉइंट के ऊपर प्लेस कर देंगे। ओके, तो ये देखिए ये इसके ऊपर ट्रेस हो चुकी है। अब मैं इसको जो है वो डिलीट कर देता हूँ और इसको भी डिलीट कर देता हूँ। इस आर्क को मैं सेलेक्ट करके नीचे की तरफ एक्सटेंड कर दूंगा और वायर फ्रेम के अंदर जाकर सिंगल लाइन सेलेक्ट करूंगा और इसको मैं 90 के एंगल के ऊपर ऊपर 90 के एंगल के ऊपर इसको मैं प्लेस कर दूंगा। ये देखिए अपेरेंट भी ज़ीरो है और एलिवेशन भी ज़ीरो है, ये तकरीबन 90 डिग्री है। तो इसकी लेंथ मैं मज़ीद बढ़ा देता हूँ 15। तो ये हमारी जो surface के लिए आर्क है वो बन चुकी है। मैंने आल्ट दबाकर इस स्केच के ऊपर क्लिक किया तो ये हमारी जो है ये कंपोजिट कर्व के अंदर चेंज हो चुकी है। कंट्रोल एल दबाकर आप हिडन चीज़ें जो हैं वो वापस ला सकते हैं। फिर उसके बाद मैं इस आर्क को सिलेक्ट करूँगा और प्रिंसिपल एक्सिस जी सेलेक्ट करके surface के अंदर जाकर रेवोल्यूशन इसकी कमांड को सिलेक्ट करूँगा तो वो मेरी आर्क जो है वो रिवॉल्व हो चुकी है surface जनरेट करने के लिए अलोंग जी एक्सिस। अब मैं इस जो हमारे पास जो हमने बनाया था वायर फ्रेम इसको सिलेक्ट करूँगा और सॉलिड के अंदर जाकर मैं इसको एक्सट्रूड करवाऊँगा नीचे की तरफ। नीचे की तरफ एक्सट्रूड करवाने के लिए करवाने में आप ये ख्याल रखिए कि आप इस surface से ऊपर ऊपर इसको रखेंगे, इसी इसकी हाइट को इस surface से ऊपर, और ये जो हमारी सॉलिड बॉडी है इससे ये नीचे होनी चाहिए। अब हम इसको काटेंगे surface के साथ, तो सिंपली इसको सेलेक्ट करें, मैनेज के अंदर जाएं और इसको एक्टिव कर दें। एक्टिव करने के बाद आप इस surface को सेलेक्ट करें, सॉलिड के अंदर आएँ और इसको सब्ट्रैक्ट कर दें। तो ये देखिए हमारा जो ये मैं आपको दिखा देता हूँ, कंट्रोल के करके मैंने बाकी सारी चीज़ों को हाइड कर दिया और ये हमारी जो है अनहाइड रहेगी। ये देखिए surface के साथ मैंने इसकी जो आउटर बॉडी थी उसको काट दिया, कंट्रोल एल किया तो ये हमारी सारी की सारी चीज़ें जो है वो वापस आ जाएंगी। अब हम सेंटर वाली बॉडी को सिलेक्ट करेंगे, एक्टिव करेंगे और ये जो हमारी दूसरी सॉलिड बॉडी है इसको सेलेक्ट करेंगे, सॉलिड के अंदर आकर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये देखिए कामयाबी के साथ हमने जो अंदर वाली प्रोफाइल है उसको बना लिया।
अब जब हम मैश डाटे को ऑन करते हैं तो हमें इसके ऑन करने के बाद पता लगता है कि ये 90 डिग्री के ऊपर ये चार बने हुए हैं। तो हम सबको अलग-अलग नहीं बनाएंगे, सिंपली ये को हम रोटेट करेंगे 90 डिग्री के एंगल के ऊपर। तो इसको सेलेक्ट करें, एडिट के अंदर आएँ, रोटेट करें और यहाँ पर एंगल हम देंगे 90 का और इसकी कॉपियाँ ले लेंगे चार। 90 डिग्री के ऊपर चार कॉपियाँ जो है वो, सॉरी तीन कॉपियाँ हम लेंगे। तो ये देखिए वन टू और ये थ्री, तो इसको ओके कर देंगे। तो ये इसकी तीन कॉपियाँ बन गई। कंट्रोल एल किया, ये बॉडी जो है वो ऑलरेडी हमारी एक्टिव है। इन सारी की सारी बॉडीज़ को हम सेलेक्ट करेंगे, एडिट के अंदर सॉलिड के अंदर आएंगे और सब्ट्रैक्ट करेंगे। फिर सेलेक्ट करते हैं, सब्ट्रैक्ट, इसको सब्ट्रैक्ट करें, इसको सब्ट्रैक्ट करें और इसको सब्ट्रैक्ट करें। तो ये देखिए कि हमने काफ़ी हद तक जो है वो अपनी सॉलिड बॉडीज़ को कंप्लीट कर लिया है। तो ये वो शेप है जो हम बनाने की तरफ आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं। तो आज के इस लेसन के अंदर हमने इन जो सॉलिड बॉडीज़ हैं इनको सब्ट्रैक्ट करके हमने अपनी शेप को काफ़ी हद तक इम्प्रूव कर लिया। नेक्स्ट लेसन के अंदर आपको ये जो कैविटीज़ नज़र आ रही हैं हम उनको भी इसी तरीके के साथ सब्ट्रैक्ट करवाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। हाँ, याद रहे कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, मुझे आपकी तरफ से भी सपोर्ट चाहिए, तो काइंडली सपोर्ट कीजिए।